एक, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया? ए, एकता और अखंडता। बी, धर्मनिरपेक्ष। सी, गुटनिरपेक्ष। डी, समाजवादी। आंसर गुटनिरपेक्ष। दो, भारतीय संविधान ने किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाया है? ए, लोकतांत्रिक राजतंत्र। बी, लोकतांत्रिक गणतंत्र। सी, वंशानुगत लोकतंत्र। डी, संवैधानिक राजतंत्र। आंसर लोकतांत्रिक गणतंत्र। तीन, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्णित लोकतंत्र को किस रूप में स्वीकारा गया है? ए, आर्थिक लोकतंत्र। बी, राजनीतिक राजतंत्र। सी, सामाजिक राजतंत्र। डी, उपर्युक्त सभी। आंसर उपर्युक्त सभी। चार, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? ए, जनता। बी, राष्ट्रपति। सी, संसद। डी, मतदाता। आंसर जनता। पाँच, भारत की संप्रभुता, एकता तथा अखंडता को अक्षुण्ण बनाए रखने तथा उसकी रक्षा करने का प्रावधान किया गया है। ए, नीति निर्देशक सिद्धांत में। बी, मूल कर्तव्य में। सी, प्रस्तावना में। डी, मूल अधिकार में। आंसर प्रस्तावना में। छह, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है, उनकी आगे व्याख्या की गई है। ए, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों एवं मूल कर्तव्यों में। बी, मूल अधिकारों के अध्याय में। सी, मूल अधिकार, राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांतों एवं मूल कर्तव्यों में। डी, संविधान के पाठ में कहीं नहीं। आंसर मूल अधिकार, राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांतों एवं मूल कर्तव्यों में। सात, संविधान सभा में प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव में अभिव्यक्ति विचार को भारतीय संविधान के किस भाग में पुनर्तः शामिल किया गया है? ए, राज्य की नीति निर्देशक तत्व। बी, प्रस्तावना। सी, मूल कर्तव्य। डी, मौलिक अधिकार। आंसर प्रस्तावना। आठ, भारतीय संविधान की प्रस्तावना से क्या स्पष्ट नहीं होता है? एक, शासन के ध्येयों का विवरण। बी, संविधान का स्रोत। सी, संविधान को लागू करने की तिथि। डी, संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मापित करने की तिथि। आंसर संविधान को लागू करने की तिथि। नौ, निम्नलिखित में से किन उद्देश्यों को भारतीय संविधान उद्घोषित नहीं करता है? ए, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। बी, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। सी, प्रतिष्ठा और अवसर की समता। डी, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि। आंसर अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि। दस, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश का कौन सा नाम उल्लिखित है? ए, भारत और भारतवर्ष। बी, हिंदुस्तान और भारतवर्ष। सी, भारत और हिंदुस्तान। डी, भारत और इंडिया। आंसर भारत और इंडिया। ग्यारह, भारतीय संविधान किसके द्वारा स्वीकृत है? ए, भारत की जनता द्वारा। बी, भारत की संसद द्वारा। सी, प्रथम निर्वाचित सरकार द्वारा। डी, संविधान सभा द्वारा। आंसर भारत की जनता द्वारा। बारह, भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? ए, भारतीय संसद में। बी, प्रधानमंत्री में। सी, भारत की जनता में। डी, राष्ट्रपति में। आंसर भारत की जनता में। तेरह, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया। ए, फिफ्टीन नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। बी, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। सी, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को।
डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। आंसर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। चौदह, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ। ए 26 जनवरी 1950, बी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, सी 11 फरवरी 1948, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। पंद्रह, भारतीय संविधान कब अंगीकार किया गया था? ए 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास, बी 26 जनवरी 1950, सी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, डी 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। आंसर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। सोलह, निम्नलिखित में से किस तिथि को भारतीय संविधान लागू किया गया था? ए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, बी 26 जनवरी 1950, सी 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास, डी 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। आंसर 26 जनवरी 1950। सत्रह, किस वर्ष भारत एक प्रभुत्व संपन्न प्रजातांत्रिक गणराज्य बना? ए 1950 में, बी 1935 में, सी उन्नीस सौ सैंतालीस में, डी उन्नीस सौ इक्यावन में। आंसर 1950 में। अठारह, संविधान की उद्देशिका में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? ए दो बार, B three, C one, D कभी नहीं। आंसर एक। उन्नीस, भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रथम संशोधन कब किया गया? ए 1971 में, बी 1976 में, सी उन्नीस सौ चौरासी में, डी उन्नीस सौ इक्यावन में। आंसर 1976 में। बीस, भारतीय संविधान की उद्देशिका में परिवर्तन किस संशोधन अधिनियम में किए गए थे? ए बयालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, बी चालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, सी अड़तीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचहत्तर, डी चौवालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ उन्यासी। आंसर बयालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर।